नमस्से फ्रेंड अमरता किचन में आपका स्वागत है आज हम लोबिया और आलू की सबजी बनाएंगे और आएए देखिए हम कैसे बनाते हैं हमें किन-किन चीजों की अवश्चता है अगर मेरी वीडियो में अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेर करें, सब्क्राइब जरू कीजिए डाइसोगराम हमने लोबिया ले लिया, सफेद लोबिया ले लिया, इसको हमने दो गंटे पहले बिगो दिया था नमक डाल कर पानी में चार आलू हमने ले लिये और काट लिये दो कर फ्रेश करके, चार टमाटर और चार हरी मिर्चे और एक प्याज को हमने बरीक पीस लिया, लस्सन अत्रक को हमने कद्दू कस कर लिया, ये गार्णियश के लिए दनिया है और थोड़ा सा हम सबजी में भी डालेंगे, इसको हम कर लेते हैं, एक चमच हमने बड़ा कडशी जो होती है, वो हमने एक बड़ा चमच रिफाइंड का डाल लिया, इसको हम गरम होने देंगे, आदा छुटा चमच जीरा डाल देंगे, ठोड़ी सी राई डाल देंगे, जिसको सरसों ताना कहते हैं, थोड़ा कटकनी लग जाएगा, ब्राउन हो जाएगा जब गीरा, तो हम लसन अद्रक डाल देंगे, इसको अच्छी तरह हिला देंगे, यह भी थोड़ा ब्राउन हो जाएगा, फिर हम पेस्ट डालेंगे, ठोड़ा होने लगा है, थोड़ा और हो जाएगा, यह कच्छा है अगी, अगर कच्छा पन रहेगा, तो सबजी में टेस्ट नहीं आता, तो इसको थोड़ा ब्राउन कर लेते हैं, खुश्बू आ गई है, तो अब हम पेस्ट डालेंगे, साथ के साथ हम दनिय डाल देंगे थोड़ा सा, इसे खुश्बू अच्छी आती है, साथ के साथ मसाले डाल देंगे, नमक डाल देंगे, लाल मर्ची डालेंगे, अब यह केचन कींग मसाला डाल देंगे, इसको भी हम शेर करेंगे रस्पी को, अभी हम फिलल गर के लिए बढाया है, वह थोड़ी, कश्मीरी लाल मर्ची भी हमने थोड़ी सी डाल दिये, जिसे रंगत अच्छी आ जाएगी, थोड़ा इसको बूनने देंगे, मसाले को, मसाले हमने डाले हैं, जो अगर आपको जितना मसाला डालना हो सबजी के अंदर उतना ही आप डाल सकते हो, कम खाना है कम डालो, ज्यादा डालना तो ज्यादा अपने हिसाब से डालना, इसलिए मैंने अपने हिसाब से कम डाले, इसको थोड़ा पकने देंगे मसाले के डखकन थोड़ा आसे रख देदें देखते हैं मसाले को मसाले का रंग कैसा हो गया मसाला बन गया और वीजी उपर आगे हैं काफी खुश्पू अच्छी आ रही है अब हम लोभी को और आलू को मसाले के अंदर अच्छी तरह बूल लेंगे इससे मसाला सबजी के अंदर मिक्स हो जाएगा इसको भी हम 2-3 मिल्ट के लिए वैसे ही पकाएंगे जैसे हमने मसाले को बूल आए देखते हैं 2-3 मिल्ट हो गए है तो मस सबजी बूली की नहीं बूली गी उपर आगे है तेखो साइडों ना गीव आ रहे है तो सबजी मिक्स हो गई है अगर ऐसे ना बूनते तो सबजी का टेस्ट अच्छा नहीं आता तो इसलिए हम सबजी मसाले के अंदर बूल लेते हैं 2-3 मिल्ट के लिए अब हम पानी डालेंगे दो गिलास पानी डाल देंगे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे अगर आपको तरी पतली चाहिए होगी तो तरी पतली बनाना हम ग्रेवी वाली पना रहे हैं अब हम तीन विसल लगाएंगे और सबजी बनके त्यार हो जाएए हमने आलू और लोबिये की सबजी बनाकर त्यार कर लिए और तीन विसल में बन गई काफी कलर अच्छा आया है देखने को काफी अच्छी बनी है अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगे तो लाइक करें शेर करें सब्क्राइब जरूर किजिए और अपने अनुबब अमरता किचन से शेर किजिए